लोग सभा चुनावों को लेकर कईनेता टॉक आफ दर टाउन बन गए हैं तो वहीं कईनेता अपने विबादित जुबान के चलते सुर्ख्या बटोर रहे हैं पर ये एक नया मामला सामने आया है जिसमें बीजेपिक के प्रत्याशी तेजी से वारल हो रहे हैं संबल से बीजेपि प्रत्याशी परमेश्वर लाल सैनी महिला टॉलेट से नीचे उतरते दिखाएं दिये परमेश्वर लाल सैनी को महिला टॉलेट में जाते देख किसी ने वीडियो बना लिया और वीडियो वारल कर दिया वीडियो कुछी समय में जनता के लिए चर्चा का विश्य बन गया है आपको बता दें मुरादवाद में पहले चुरण में चुनाव की बोटिंग होनी है सभी राजमितिक दल इसी को लेका जनसभा और रैलियो में जोटे हैं शुरुवार को बुद्विहार में अमित चुहा की जनसभा थी ग्रहमंची की जनसभा में आसपास के सभी बीजेपे प्रत्याशी भी पहुँचे जहां जनसेलाव उमर पड़ा परमेश्वलाल सैनी भी वहें शामिल होने के लिए गए थे वहीं जनसभा के दोरान महिलाओं की सुविधा के लिए टॉलेट लगाए गए थे जनसभा खत्म होने के बाद बीजेपे प्रत्याशी को इतनी भी सुध नहीं रही कि वो पुर्शों के टॉलेट की जगा महिला टॉलेट में ही चले गए वहीं मौजूद किसी वेक्ति की नजर नेता जी पर पड़ गई तो वो होना क्या था उसने वीडियो बनाया और नेता जी को वरल कर दिया जब परमेश्वर लाल सैनी से इस बारे में पूछा गया तो उन्होंने मुस्करा कर हाथ जोड लिये और कोई जवाब नहीं दिया